आदाब Goenkans नन्हे बच्चों, आज हम इस्म यानी नाम के बारे में आपको कुछ और जानकारी देंगे। यहाँ पर हमने कुछ नाम चुने हैं। सबक नंबर पाँच इस्म, सफ़ा नंबर अठारह आपकी मेराज उर्दू ग्रामर का ये सफ़ा नंबर है, ठीक है। तो चलिए देखिएगा, सवाल है प्यारे बच्चों, नीचे दिए गए इस्मों को सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़िए और समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो चलिए हम ये नाम पढ़ेंगे, आप ध्यान से देखिए और सुनिए। रबड़ है ना, प्याला, रबड़ एक रबड़ होता है जिससे हम कोई लिखी हुई चीज़ मिटाते हैं ना, कुछ लिखा होता है, कोई लफ्ज़ अगर गलत होता है तो हम रबड़ का इस्तेमाल करते हैं ना। प्याला पीने की चीज़ है ना, पीने के लिए इस्तेमाल होता है, कभी खाने के लिए भी कोई चीज़ हम खाते हैं, जैसे फिरनी है, हलवा, मटर एक सब्ज़ी है जिसके छिलके होते हैं ना, सब्ज़ सब्ज़ होता है ये। सफ़ेदा दरख्त, बंदर एक जानवर है, ये जंगलों में भी पाया जाता है, इसको हम पालतू भी बना सकते हैं। Srinagar हमारे शहर का नाम, रामू किसी शख्स का नाम, मुज़क्कर नाम है ना, इमरान भी मुज़क्कर नाम। चीता जंगली जानवर जो गोश्त खोर है, हिंदुस्तान का कौमी जानवर है ये। भैंस ये पहाड़ी इलाकों में भी पाई जाती है और जम्मू में भी, जम्मू दिल्ली हम जाएंगे क्योंकि गर्मी होती है वहाँ पर, ये दूध देती है ना बहुत मिकदार में। देवदार एक दरख्त है, यहाँ अगर हम गुलमर्ग और पहलगाम वगैरह यानी सेहत अफ़ज़ा मकामात पर जाते हैं, हमें देवदार के दरख्त देखने को मिलते हैं। ये ऊंचे कद के होते हैं और इनकी लकड़ी बड़ी मजबूत होती है, बहुत देर तक रहती है। बकरी एक जानवर जो दूध देती है, है ना। अमृतसर, अमृतसर हिंदू ये ना हिंदुस्तान की एक रियासत, पंजाब का एक शहर है। अंगूर एक फल है, है ना, इसको सुखाकर किशमिश बनाए जाते हैं। देवदार ये हमने पढ़ा है ना बच्चों। अब आप देखिएगा यहाँ पर सब्जियों के नाम, जगहों के नाम, शख्सों के नाम, दरख्तों के नाम, पालतू जानवरों के नाम, फलों के नाम, वहशी हैवानों के नाम, लिखने पढ़ने की चीज़ों के नाम, बर्तनों के नाम, जैसे कि प्याला, लिखने पढ़ने की चीज़, रबड़। नन्हे बच्चों, इसी तरह आप सारे नाम पढ़कर अपनी सही जगह पर लिखेंगे और ज़हन नशीन भी कीजिएगा। यहाँ पर हम इजाज़त लेना चाहेंगे। अल्लाह हाफिज़।